यदि आप कर रहे हैं Himachal Pradesh के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन तो PSD को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगी recruitment information, previous year solve question paper और जीके की तरह तरह की वीडियो। यदि आप पाना चाहते हैं यहाँ पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का PSD में। दोस्तों मैं आप सभी के साथ इस वीडियो में छह महत्वपूर्ण साहित्यिक सम्मान डिस्कस करने वाला हूं, जो कि आपके 2018 में होने वाले सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोस्तों मैंने सभी पुरस्कारों के बारे में आपको विस्तार से इस वीडियो में जानकारी दी है, सो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरा उत्साह बढ़ाने के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। और हाँ, यदि आप जुड़ रहे हैं PSD से पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आपको चाहिए किसी भी तरह का स्टडी मटेरियल पीडीएफ के रूप में तो आप मुझसे फेसबुक के जरिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप मुझे PSD भाई के नाम से सर्च भी कर सकते हैं, या फिर आप मुझसे, मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने अकाउंट का लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। या फिर आप यदि मुझसे व्हाट्सएप के जरिए कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो nine eight zero five two two three one six two मेरा व्हाट्सएप नंबर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये मुख्य जानकारी। दिसंबर 2017 को साहित्य अकादमी ने 24 भारतीय भाषाओं में वार्षिक साहित्य अकादमी पुरस्कार की घोषणा की। किसे हिंदी भाषा के साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा या किया गया? ठीक है, तो इसका आंसर है डी, रमेश कुंतल मेघ। रमेश कुंतल मेघ के साहित्यिक समीक्षा जिसका नाम था विश्वमिथक सरित सागर के लिए उन्हें हिंदी भाषा के साहित्य अकादमी पुरस्कार 2017 से नवाजा गया है। ठीक है, तो आपको इस फैक्ट से मतलब 2018 में जितने भी एग्जाम होने वाले हैं उसमें ये फैक्ट आ सकता है और हिंदी में हिंदी वाला ही पूछा जाएगा। अक्सर जो पूछा जाता है साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी में किसको दिया गया, ये चौबीस भारतीय भाषाओं में दिया जाता है, बल्कि जो एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है वो हिंदी के बारे में ही पूछा जाता है। तो आप मेनली ध्यान रख लीजिए दो हज़ार अट्ठारह के लिए, यहाँ तक कि नवंबर तक, अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर तक जो एग्जाम होंगे आपके, वहाँ पर आपको यही पूछा जाएगा। तो रमेश कुंतल मेघ, आप ध्यान रखिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2017। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले फैक्ट पर। हाल ही में भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा किन्हें इकतीसवें मूर्ति देवी पुरस्कार 2017 द्वारा सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई या सम्मानित किया गया है? तो इसमें ये चार ऑप्शन है, तो इसका आंसर है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं बता देता हूँ, इसका आंसर है बी, जय गोस्वामी। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। 15 दिसंबर 2017 को भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा प्रसिद्ध बंगाली कवि जय गोस्वामी को वर्ष 2017 का इकतीसवां मूर्ति देवी पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई। उनको यह पुरस्कार उनके काव्य संग्रह दू दांदो दोंदो फोरा मात्रों के लिए दिया गया, दिया जाएगा या दिया गया। और प्रोफेसर सत्यव्रत शास्त्री की अध्यक्षता में गठित मूर्ति देवी पुरस्कार चयन बोर्ड द्वारा इन्हें इस प्रतिष्ठित पुरस्कार को दी जाने की घोषणा की गई। ज्ञातव्य है कि मूर्ति देवी पुरस्कार प्रतिवर्ष दिया जाने वाला प्रतिष्ठित साहित्य सम्मान है, जिसे भारतीय भाषाओं एवं अंग्रेजी में प्रकाशित पुस्तकों के लिए दिया जाता है। अब यहाँ पर यह भी सवाल पूछ लिया जाता है कई बार कि मूर्ति देवी पुरस्कार किस फील्ड से संबंधित है, इस तरह का प्रश्न पूछ लिया जाता है। और ये भी पूछ लिया जा सकता है कि 2017 में कौन सा मूर्ति देवी पुरस्कार दिया गया, तीसवां, इकतीसवां, अट्ठाईसवां, बत्तीसवां, पैंतीसवां, किसी भी तरह का प्रश्न पूछा जा सकता है। तो हर तरह से आपको कवर करके चलना है। और जो 2016 का तीसवां मूर्ति देवी पुरस्कार दिया गया था वो मलयालम लेखक एम पी वीरेंद्र कुमार को उनके यात्रा वृत्तांत हेमवता भूमि ये के लिए दिया गया था, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले फैक्ट की ओर। मैं आपको बता दूं जितने भी मैं इसमें पाँच से छः साहित्यिक पुरस्कार बताऊंगा ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। इनमें से कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपको किसी हर किसी एग्जाम में मिल जाएगा, जो भी एग्जाम देंगे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम, ठीक है। तो बड़े ध्यान से सुनिएगा और लर्न कीजिएगा, रट लीजिएगा, मतलब मैं तो ये बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए इस फैक्ट पे आते हैं। हाल ही में सत्ताईसवें व्यास सम्मान से किस साहित्यकार को पुरस्कृत किए जाने की घोषणा की गई? तो इसका आंसर है सी, ममता कालिया को, ठीक है। तो 8 दिसंबर 2017 को हिंदी की प्रसिद्ध साहित्यकार ममता कालिया को वर्ष 2017 के सत्ताईसवें व्यास सम्मान से पुरस्कृत किए जाने की घोषणा की गई। के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार वर्ष 2009 में प्रकाशित उपन्यास जो इनका था, 2009 में प्रकाशित हुआ था, दुखम सुखम, तो उसका मतलब जो रिव्यू किया गया, प्रसिद्ध साहित्यकार विश्वनाथ प्रसाद तिवारी की अध्यक्षता वाली समिति ने पुरस्कार हेतु इस पुस्तक को चयन किया। तो इस समय इनको इस पुस्तक के लिए दुखम सुखम के लिए ये पुरस्कार दिया गया, कौन सा, व्यास सम्मान, ठीक है। जो ये सम्मान था ये था छब्बीसवां, जो सत्ताईसवां व्यास सम्मान, ठीक है। इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि ये जो दो हज़ार सत्रह में व्यास सम्मान दिया गया था ये कौन सा व्यास सम्मान था, तो ये सत्ताईसवां था। तो जो छब्बीसवां व्यास सम्मान दिया गया था वो सुरेंद्र वर्मा को उनके उपन्यास सॉरी उपन्यास काटना शमी का वृक्ष पदम पंखुरी की थार से के लिए प्रदान किया गया था, ठीक है। और एक चीज़ और जान लेनी जरूरी है कि जो व्यास सम्मान है ये के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, क्योंकि ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है कि व्यास सम्मान किस किसके द्वारा दिया जाता है, तो के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा। और ये सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया था, ठीक है। तो पहला व्यास सम्मान डॉक्टर रामविलास शर्मा को दिया गया था उनके उपन्यास भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आप मतलब हर तरह के एंगल से आप कोई ना कोई क्वेश्चन बन सकता है, बनता है, मैंने देखा है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से कौन सा मिलन मिलान भारतीय साहित्य के प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ पुरस्कार के संबंध में सही नहीं है? तो इसमें तीन, कोई तीन सही है और उनमें से एक अलग है जो गलत है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन डी गलत है, बाकी तीनों के तीनों फैक्ट सही है। तो जो तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वो मिला है कृष्णा सोबती को, और पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था जी शंकर कुरूप को, और बावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था शंख घोष को। तो थोड़ा सा विस्तार से जान लेते हैं, है ना। तो एक चीज़ और साथ के साथ बताऊं कि मेरा उत्साह बढ़ाने के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए जानते हैं, तीन नवंबर 2017 को प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार कृष्णा सोबती को वर्ष 2017 का प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। ये कौन सा पुरस्कार है? तिरपनवा, ठीक है। 2017 में दिया गया ज्ञानपीठ पुरस्कार। साहित्य अकादमी पुरस्कार और ज्ञानपीठ पुरस्कार में कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो दिया गया था रमे कुंतल को, रमेश कुंतल को, ठीक है। और ये दिया गया है यहाँ पे कृष्णा सोबती को, ठीक है। इनको अलग अलग करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा, क्योंकि कंफ्यूज हो जाते हैं हम। तो ये तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया था कृष्णा सोबती को, ठीक है, 2017 का। और यह पुरस्कार पाने वाली वह हिंदी की ग्यारहवीं लेखिका है, ठीक है। यह निर्णय कि उनको मतलब ये पुरस्कार दिया जाएगा नामवर सिंह की अध्यक्षता वाली चयन मंडल ने लिया, ठीक है। हिंदी भाषा के लेखकों में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जो कि सुमित्रा नंदन को पंत, सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था सबसे पहले, और उन्नीस सौ अड़सठ में, जो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार का पांचवा पुरस्कार था, ठीक है। और जो कृष्णा सोबती को वर्ष 1980 में साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा उन्नीस सौ छियानवे में साहित्य अकादमी फेलोशिप से भी सम्मानित किया जा चुका है, जिनको ये 2017 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया। उनके बारे में थोड़ा सा जान रहे हैं हम। इनका जन्म पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के गुजरात जिले में वर्ष 1925 में हुआ था। इनकी प्रमुख चर्चित प्रकृतियां हैं डार से बिछुड़ी, मित्रों मरजानी, जिंदगी नामा, दिलो दानिश, बादलों के घेरे ए लड़की तथा गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान। आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि वर्ष 2016 में बावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार बंगला साहित्य के प्रसिद्ध कवि शंख घोष को दिया गया था। तो इस तरह के मतलब जो विस्तृत फैक्ट होता है, मतलब डिटेल से जो पूछ लिया जाता है Allied में, मतलब एच एस पे तो जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। एच एस हो गया, आई ए एस हो गया, पी सी एस हो गया, जिस कई तरह के जो भी बड़े एग्जाम होते हैं वहाँ पे। बाकी वन लाइनर टाइप में तो इसी तरह से पूछा जा सकता है कि तिरपनवा किसको दिया गया था, या मतलब ज्ञानपीठ पुरस्कार को सबसे पहले किसको दिया गया था, ठीक है। तो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ पैंसठ में दिया गया था, मलयालम साहित्यकार थे जो कि जी शंकर कुरूप जी को। इस पुरस्कार के अंतर्गत ग्यारह लाख रुपए की धनराशि और प्रशस्ति पत्र तथा वाग्देवी की कांसे की प्रतिमा प्रदान की जाती है। ध्यान रहे कि वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्णित बाईस भाषाओं भारतीय भाषाओं में लेखन करने वाले साहित्यकार को उनके जीवन भर के साहित्य योगदान के लिए फलस्वरूप यह पुरस्कार दिया था। ये अंग्रेजी में नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले फैक्ट की ओर, ठीक है। वर्ष 2017 का प्रतिष्ठित मैन बुकर पुरस्कार किस उपन्यास लेखक को प्रदान की जाने की घोषणा की गई है? तो इसका आंसर है, आप भी सोचिए, यदि आपने पढ़ा है तो आपने सही बता दिया होगा, क्योंकि इसका आंसर है सी, जॉर्ज सैंडर्स, ठीक है। तो थोड़ा सा बताते हैं इनके बारे में कि इनको इनका कौन सा उपन्यास था। ये सत्रह अक्टूबर 2017 को जॉर्ज सैंडर्स के उपन्यास लिंकन इन द बार्डो, कौन सा उपन्यास? लिंकन इन द बार्डो। क्योंकि इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है कि 2017 में जो मैन बुकर पुरस्कार दिया गया किस उपन्यास के लिए दिया गया, इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। मतलब जरूरी नहीं है कि 2017 के बारे में पूछ लिया, लेकिन इस तरह से पूछा जाता है क्योंकि करंटली तो यही पूछा जाएगा, क्योंकि 2017 में जो मिला है तो ये 2018 में जब तक नहीं मिलेगा तो अक्टूबर में मिलेगा, तब तक के लिए आपको ये क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा कि 2017 का मैन बुकर पुरस्कार किसको प्रदान किया गया था, उनका कौन से उपन्यास के लिए दिया गया था, ठीक है। इस तरह से भी पूछा जा सकता है। तो लिंकन इन द बार्डो, और ये इस तरह से भी पूछी जा सकती है, बुक्स का नाम दिया जाएगा आपको, उपन्यास का नाम दिया जाएगा लिंकन इन द बार्डो, ठीक है। तो ये दिया गया था सैंडर्स को, जॉर्ज सैंडर्स को, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले फैक्ट की ओर। वर्ष 2017 के साहित्य के नोबेल विजेता लेखक काजुओ इशिगुरो की निम्न में से कौन सी कृति नहीं है? तो इसमें से सी इनकी रचना नहीं है, a pale view of hill, the breed beyond giant and D the remains of the day, ये सभी इनकी कृतियाँ हैं, ठीक है, रचनाएं हैं, उपन्यास है। पाँच अक्टूबर 2017 को वर्ष 2017 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार अंग्रेजी लेखक काजुओ इशिगुरो को प्रदान किए जाने की घोषणा की गई। ये मूल रूप से जापान के निवासी है, लेकिन वर्तमान में ये ब्रिटेन में रहते हैं, ठीक है। इन्होंने कैंट विश्वविद्यालय से अंग्रेजी और दर्शनशास्त्र में स्नातक करने के पश्चात ईस्ट एंग्लिया विश्वविद्यालय में रचनात्मक लेखन का अध्ययन किया। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इनका पहला उपन्यास a pale view of hills, कई बार इस तरह से भी प्रश्न पूछा जाता है कि a pale of pale view of hills किसकी रचना है, तो मतलब इस तरह से करंटली होता है ना जो इवेंट्स हो जाता है तो उस पर ही कोई ना कोई उससे रिलेटेड हिस्ट्री पूछ ली जाती है। हिस्ट्री होता है कि अब ये उन्नीस सौ बयासी की रचना है इनकी, तो इसलिए ये भी पूछ पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। एक पूर्णकालिक लेखक के रूप में कार्य करते हुए इन्होंने बहुत सारा साहित्यिक सृजन किया, जिसमें the remains of the day ये भी रचना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विशेष उल्लेखनीय है। इसके लिए इन्हें वर्ष उन्नीस सौ नवासी में बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया, जैसा कि मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में बताया कि बुकर पुरस्कार किसको दिया गया दो हज़ार सत्रह का, ठीक है। The remains of the day उपन्यास पर फिल्म का निर्माण भी हुआ, जिसमें एंथनी हॉपकिंस ने अभिनय किया। वर्ष 2005 में इन्होंने नेवर let me गो नामक कल्पित विज्ञान कथा का लेखन किया, जिसे मैन बुकर पुरस्कार के लिए नामित किया गया। नॉकवर्ड नॉक्ट Nocturnes Nocturnes five stories of music and nightfall वर्ष 2009 में प्रकाशित इनका प्रसिद्ध लघु कथा संग्रह है। वर्ष 2015 में इनकी काल्पनिक कथा श्रेणी का उपन्यास द बरीड जायंट का प्रकाशन हुआ। वर्ष 2009 में द टाइम्स समाचार पत्र ने 1945 के बाद से ब्रिटेन के 50 महान लेखकों में सम्मिलित किया। इन्होंने बहुत सारे टीवी कार्यक्रमों एवं फिल्मों के लिए पटकथा लेखन का भी कार्य किया है। तो ये थे आपको साहित्य से जुड़े हुए पुरस्कार 2018 में होने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। 2018 में जो भी एग्जाम होते हैं आपके अक्टूबर, सितंबर, अक्टूबर तक, वहाँ पर साहित्य से जुड़ा जो भी प्रश्न पूछा जाएगा इनमें से बाहर कोई भी नहीं होगा, ठीक है। तो इनको आप रट लीजिए, याद कर लीजिए, लिख लीजिए कहीं पे भी, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा होगा आपको, मुझे विश्वास है कि आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा हो तो कमेंट कीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। यदि आप जुड़े हैं PSD से पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, और वीडियो को शेयर तो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो मुझे दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए PSD के साथ।